नमस्कार मित्रों। बेसिकली जो मैं आज आप लोगों से प्रोडक्ट के बारे में डिस्कस करने के लिए आया हूँ, वो काफ़ी ही इम्पोर्टेंट फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हम लोगों के पास मल्टीपल फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स अवेलेबल हैं, जहाँ पे हम लोग आपको इन्वेस्ट करके पैसे को ग्रो कर सकते हैं। आपने जैसा देखा होगा कि लोग आपको म्यूचुअल फंड्स में पैसे लगाते हैं। आज के डेट में इंश्योरेंस प्रोडक्ट भी एक तरह से एक इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट के तौर पर ही देखा जाता है, जहाँ पे लोग आपको अपना इंश्योरेंस प्रोडक्ट लेते हैं। बहुत सारे आपने H D F C life insurance हो गया या और भी जो आपका प्रोडक्ट्स है वो आपको एक तरह से आपका रिटर्न, बट वो वो प्रोडक्ट्स सब जो जितने भी यूलिप पॉलिसीज होते हैं वो मार्केट लिंक्ड होते हैं, उसमें जो आपको रिटर्न जो मिलता है वो एज पर मार्केट आपको मिलता है। तो इसमें इस कारण से हम लोगों को जो मार्केट अगर फेवरेबल है आपके जब आपने लिया तो उस कंडीशन में आपको अच्छे रिटर्न मिलते हैं, लेकिन बट जब मार्केट फेवरेबल नहीं रहता है तो उस कंडीशन में हम लोग को बहुत अच्छे रिटर्न्स नज़र नहीं आते हैं। और और मोर ओवर जो भी इस तरह के प्रोडक्ट्स हैं वहाँ पे क्या आपने अक्सर देखा क्या है कि जो आपने सपोज अगर एक लाख रुपए लगाया या दस हज़ार रुपये लगाया तो एक सर्टेन जो जो अमाउंट होता है वो कमीशंस में चले जाता है, वो काफ़ी अच्छा खासा अमाउंट होता है। इसके अलावा लोग अब म्यूचुअल फंड्स में भी इन्वेस्ट कर रहे हैं और काफ़ी अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट म्यूचुअल फंड में किया जा रहा है। एसआईपी के माध्यम से लोग ये कर रहे हैं या वन टाइम इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हैं। तो बेसिकली लेकिन मार्केट जब मार्केट लिंक प्रोडक्ट आप कोई भी लेते हैं तो उसमें अगर मार्केट आपको फेवरेबल है तब तो आपका रिटर्न आपको काफ़ी अच्छा नज़र आता है, बट जब मार्केट डाउन ट्रेंड में जाता है तो उस कंडीशन में आपके एनएवीज जो हैं या म्यूचुअल फंड में जो एक्सपेक्टेड रिटर्न्स हैं वो उस लेवल पे नहीं आ पाते हैं। तो अब शेयर्स में जब आप करते हैं तो आपका रिस्क प्रोफाइल है वो काफ़ी हाई हो जाता है और नो डाउट जो नए इन्वेस्टर्स होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा शेयर्स के बारे में जानकारी नहीं होती है कि कब इन्वेस्ट करना है कब निकलना है, तो उस कंडीशन में उनको नुकसान झेलना पड़ता है और अच्छा खासा नुकसान, नो डाउट प्रॉफिट्स भी होते हैं, but most of the times जैसा कि डाटा देखा जाता है लोगों को जानकारी का अभाव होने के कारण रिटर्न्स बहुत अच्छे नहीं मिल पाते हैं। तो अब इस कंडीशंस में आपके लिए नमस्कार मुस्तकीम जी, आ, आ, नमस्कार भानु प्रताप जी, और जो भी और भी लोग ये जुड़े इस पे, इस बेसिकली जो लाइव मैं कर रहा हूँ, और इनफैक्ट जैसा जो लोग मुझसे पुराने परिचित हैं वो मुझे जानते हैं। बेसिकली पहले मैंने, हम लोग नोवोपे के साथ जुड़ के लोग सारे काम कर रहे थे। उसके बाद आज के डेट में अभी हिटैची पेमेंट सर्विसेज का मैं मास्टर फ्रेंचाइजी हूँ और लगभग मोर देन 250 एटीएम्स पूरे इंडिया में हमारे काम कर रहे हैं और अच्छा खासा सक्सेसफुल चल रहा है। बट अभी हम लोगों ने एक नया प्रोडक्ट के साथ हम लोगों ने अपना ये किया है, टाई अप किया है, बॉन्ड बाजार। बेसिकली बेसिकली बॉन्ड एक जो वर्ड है वो काफ़ी नया वर्ड है और इनफैक्ट लोग जानते भी होंगे, बट बट उनके परसेंटेजेस जो है वो बहुत कम है। और एक चीज जान जाइए, जैसे मुस्तकीम जी या जो भी लोग in fact as a investor के तौर पे या फिर एज अ आप जो रिसेलर भी बनना चाहते हैं, जो इस विषय में हम, हमारे साथ जुड़ के आगे काम भी करना चाहेंगे, उनके लिए मैं बताऊं बॉन्ड बाजार बहुत ही एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। क्यों? क्योंकि इसका प्रचार प्रसार बिल्कुल लिमिटेड है। जब हमने आ, हम नोवोपे के साथ जुड़े थे तो उस दौरान कोई भी इनफैक्ट एईपीएस टर्म्स को भी नहीं जानता था। लोग सही तरह से आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम क्या होता है कोई नहीं जानता। उसके बाद हम लोगों ने uh, 2015 में चालू किया था और काफ़ी अच्छा आप लोगों का सपोर्ट मिला और बहुत अच्छा ये हुआ। और अब तो बहुत सारे चेंजेस आ गए हैं और बहुत सारी कंपनीज आ गई हैं, लेकिन बट उसके बाद फिर काफ़ी फ्रॉड्स बढ़ने चालू हो गए और फ्रॉड्स बढ़ने के बाद फिर आ, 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 आपका काफ़ी ज़्यादा यूआईडीएआई ने काफ़ी ज़्यादा उसको फुल प्रूफ बनाने के लिए बहुत सारे प्रिवेंटिव स्टेप्स लिए हैं, जिसके कारण एईपीएस सेगमेंट में बहुत ज़्यादा डिक्लाइन देखा जा रहा है। तो खासकर जो भी हमारे रिटेलर्स जो एईपीएस इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, जो एईपीएस का कारोबार कर रहे हैं और उनके बिजनेस में बहुत ज़्यादा गिरावट आई है, तो मैं सारे जो भी हमारे मुझसे जुड़े हुए जो एईपीएस सेगमेंट में काम करते थे मेरे साथ और या किसी अन्य कंपनी के साथ काम कर रहे हैं, पे नियर बाई के साथ काम कर रहे हैं या आरएनएफआई के साथ काम कर रहे हैं, नोवोपे के साथ काम कर रहे हैं, स्पाइस के साथ काम कर रहे हैं, तो आपके पास एक अच्छा खासा मतलब एक रिटेलर मतलब एक कस्टमर बेस है आपका, आपके इलाके में लोग आपको जानते हैं, वो आपसे फाइनेंशियल एडवाइस लेते हैं चीज़ों के लिए, तो आप एक अच्छा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट बन सकते हैं हमारे। जैसा कि मैंने बताया कि अलग अलग तरह के फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है जहां पे लोग अपना पैसा जोड़ के पैसा कमाते हैं, तो उसी तरह से बॉन्ड बाजार जो है, पहले बॉन्ड्स क्या होते थे, ऑफलाइन ट्रेड होते थे और उसमें जो हाई इन्वेस्ट करते थे लोग वही लोग इन्वॉल्व हो सकते थे। लेकिन अब बॉन्ड बाजार जिस तरह से एक नॉर्मल शेयर ब्रोकिंग प्लेटफॉर्म होते हैं, आपका जेरोधा हो गया, अपस्टॉक हो गया, धन हो गया या और भी कोई ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म हो गया, उसी तरह से बॉन्ड बाजार भी एक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जहां पे केवल बॉन्ड्स की ट्रेडिंग होती है।
अच्छा तो अब आप बताएँगे सर ये जिस तरह से बाकी प्रोडक्ट्स हैं तो बॉन्ड बाज़ार में भी रिस्क इन्वॉल्व है। नहीं, यही एक बॉन्ड में क्या है, bond itself is a guaranteed word, जहाँ पे गवर्नमेंट या फिर कॉर्पोरेट पब्लिक से पैसे उठाते हैं एक गारंटेड रिटर्न्स पे। बाकी कोई भी ऐसा फाइनेंशियल प्रोडक्ट है जैसे शेयर्स में कोई वर्ड गारंटेड वर्ड यूज़ नहीं किया जा सकता है, क्योंकि वहाँ पे रिटर्न्स आपके नेगेटिव और एज पर मार्केट कंडीशंस अब अप एंड डाउन हो सकते हैं। तो वहाँ पे जो आदमी एग्रेसिव होके काम कर रहा है, या आप बीइंग अ रीसेलर अगर आप लोगों को साथ में जोड़ना चालू करेंगे, लोगों को बताना चालू करेंगे, तो आपके आपको कल के डेट में आपको नेगेटिव सिनेरियो फेस करना पड़ेगा। अगर कस्टमर ने पैसे अर्न किए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर चूँकि गाँव के कस्टमर्स एक ट्रस्ट वैल्यू बहुत बड़ी चीज होती है, और इनफैक्ट जो आदमी वो ट्रस्ट के साथ आपके साथ जुड़ेगा तो उनको आपको ये देखना है कि उन्होंने जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट किया है वो सपोज आपके साथ हजार रुपए लगा रहे हैं तो वो नौ सौ निन्यानवे रुपए नहीं हो, नो नाइन नाइनटी नाइन नहीं हो, वो एक रुपया घटे नहीं, वो एक जब भी बिके तो एक हजार एक में बिके, तो वो ट्रस्ट वैल्यू आपका मेंटेन करता है। तो बॉन्ड के साथ ये एक सबसे बड़ा एडेड एडवांटेज है कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है, जो भी आप अपने कस्टमर से इन्वेस्टमेंट करा रहे हैं या खुद कर रहे हैं, वो गारंटेड है, वो सेफ है। उसमें गवर्नमेंट बॉन्ड्स मान लीजिए जैसे बॉन्ड बाजार में गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की ट्रेडिंग होती है, गवर्नमेंट बॉन्ड्स की ट्रेडिंग होती है, या फिर आप, आप जो कॉर्पोरेट बॉन्ड्स होते हैं, चाहे वो टाटा निकाले, चाहे वो ब्रिटानिया है, बहुत सारी कंपनीज है, आपने देखा होगा श्रीराम फाइनेंस हो गई, आपका इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस हो गया, एडलवाइज कैपिटल हो गया, तो हर तरह के जो बैंकिंग इंस्ट्रूमेंट एचडीएफसी है, तो वो लोग बॉन्ड्स इशू करते हैं और उस पे वो आपको एक गारंटेड रिटर्न्स इंश्योर करते हैं। जैसे अब कहा जा सकता है कि जो बॉन्ड है it is a replacement to FD. जैसे आपके डेट में, आज के डेट में आपने देखा होगा जो भी व्यक्ति ग्रामीण इलाकों में या खासकर जो सैलरीड एम्प्लॉय है या जब वो रिटायर करते हैं तो वो अपने फंड्स को गवर्नमेंट बैंक में एफडी करते हैं, जिससे कि उनको एक सिक्योर्ड इन्वेस्टमेंट हो, उनका पैसा डिप्लीट ना करे और उनको अपना एक फिक्स्ड लाभ मिले। लेकिन बट उसमें चैलेंज क्या है एफडी में कि आपका रिटर्न्स जो है वो काफी लिमिटेड है, उसका रिटर्न बहुत ज्यादा हैंडसम नहीं है। आज की डेट में आप मैक्सिमम अगर कोई सीनियर सिटीजन्स को दिया जा रहा है तो 7.50 दिया जा रहा है। इवन पीएफ जिसमें कि हाईएस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट माना जाता है उसमें भी 7.75 इंटरेस्ट रेट आता है। लेकिन आप अगर बॉन्ड्स में वो पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं तो अपने कस्टमर्स का कर रहे हैं, आप खुद कर रहे हैं, तो वो आपका जो रिटर्न है वो टेन पॉइंट दस से या दस से ऊपर भी वो आपको रिटर्न देता है। अब अच्छा, आप जब आप सोच सकते हैं कि सर इसमें जब हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट ले रहा है तो हमारा पैसा कस्टमर का हो सकता है रिस्क में जा सकता है, लेकिन ये बात नहीं है। क्योंकि जब भी बॉन्ड्स इशू होती है तो बॉन्ड्स एक उसमें एक कैटेगरी होती है सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड।
तो आप जब सिक्योर्ड उसमें भी उसकी रेटिंग की जाती है क्रिसिल के द्वारा या वेरियस एजेंसीज है, रेटिंग एजेंसीज है। तो आप जब भी बॉन्ड्स में किसी अपने कस्टमर्स को जो ये लेते हैं तो उसका प्रॉपर बाकायदा ड्यू डिलिजेंस करके प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन देख के, है ना? और मोर ओवर जैसे आपने गवर्नमेंट बॉन्ड्स लिया, सपोज गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में डील किया, तो आज की डेट में ऐसे भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज अवेलेबल हैं जो 2002 में जिन्होंने लॉन्च किया था और वहां पे कस्टमर को 10.18 परसेंट मिल रहा है और वहां पे गारंटीड वर्ड ही यूज, वहां तो फिलहाल प्रॉब्लम ही नहीं क्योंकि वो गवर्नमेंट ने वो बॉन्ड इशू किया है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है वो, तो वहां पे सॉवरेन सॉवरेनिटी का इशू आता है, government itself stands as a guarantee. तो कोई भी कस्टमर अगर आपका मान लीजिए इन्वेस्ट कर रहा है उस गवर्नमेंट बॉन्ड में, तो ही इज रेस्ट एश्योर्ड कि उनको वो जो गारंटी, जो रिटर्न कूपन रेट है 10.18 का, वो उनको मान लीजिए डिपेंड करता है कि आज मार्केट रेट में कुछ हो सकता है, चूंकि कोई लोग बेचना नहीं चाहता इस तरह का रिटर्न्स वाले प्रोडक्ट्स पे, तो कुछ थोड़ा सा हल्का सा आपका आएगा तो भी उसका रिटर्न 9.25, 9.40 परसेंट के आसपास में आता है और वहां पे आपका रिटर्न भी जो है वो एश्योर्ड है। और आप अगर उसको एक सही तरह से अगर आप ये करते हैं तो कस्टमर्स को एक अच्छा रिटर्न भी नजर आता है। ठीक है, तो बॉन्ड बाजार में आज अभी बॉन्ड बाजार के बारे में कोई भी नहीं जान रहे हैं। मान लीजिए अगर पूरे इंडिया लेवल पे भी देखा जाए तो इसकी इसका अवेयरनेस एक नेग्लिजिबल है। तो अभी अगर आप इस लेवल पे जुड़ते हैं, क्योंकि जब भी कोई चीजों में कोई बिजनेस में शुरुआत के तौर पे जुड़ा जाए तो वहां पे आपके पास चांसेस है कि आप एक अच्छे पैसे कमा सकते हैं। जहां पे लोग कम चीजों के बारे में जान रहे हैं तो वहां पे आप अच्छे पैसे कमाने की आप उम्मीद कर सकते हैं। लेकिन वही जब सारे बहुत सारे लोग जान गए, जानने लगे, बहुत सारे लोग हो गए, जैसे एईपीएस के बारे में मैंने बताया, जो व्यक्ति आज हमारे साथ 2015 में जिन्होंने चालू किया उन्होंने अच्छे पैसे कमाए, 10-15 लाख 20 लाख रुपया बहुत सारे लोगों ने, आपको पता होगा मुस्तकीम, जो उन्होंने अच्छे पैसे कमाए लोगों ने। लेकिन फिर वही जो जिन्होंने 2020 के बाद में जब एईपीएस में जुड़े तो वो रिटर्न नहीं मिल, आ, आ, मिला। जो जिन्हों जो नए नए जिन्होंने सीएसपी जब पहले 2014 में सीएसपी का के बारे में लोग इतना नहीं जानते थे, और उस वक्त जिन्होंने एसबीआई की सीएसपी या किसी बैंक की सीएसपी ली तो उन्होंने बहुत अच्छे पैसे कमाए। उस वक्त आपको जनधन अकाउंट्स खुल रहे थे, लोगों ने अच्छे पैसे कमाए, क्योंकि वो initial stage, early bird advantage किसी भी बिजनेस में बोला जाता है। तो जब आप किसी बिजनेस का अर्ली बर्ड एडवांटेज लेना चाहते हैं तो शुरुआत के क्रम में जब आप उस बिजनेस में जुड़ते हैं तो आपको उसका बहुत अच्छा लाभ मिलता है। तो अभी जैसे आज मैं आपको बॉन्ड बाजार के बारे में बता रहा हूं, तो इंडिया में आज के डेट में शेयर ब्रोकिंग के लिए बहुत सारे टर्मिनल्स हैं, जेरोधा है, धन है, बहुत सारे ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म आपको मिल जाएंगे, आनंद राठी है, शिल्पा है, श्रीराम है, बहुत सारे बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शंस अवेलेबल हैं। बट बॉन्ड्स में ट्रेड करने के लिए आज के डेट में आपको अगर कोई नोन नेम है तो वो बॉन्ड बाजार है, जो कि बॉन्ड्स में ट्रेडिंग कराता है। तो अब मैं आप बताऊँ कि लोग बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करेंगे क्यों? तो पहली बात है कि ये it is as good as SD आपका जो एफडी होता है तो एफडी में आपका गारंटेड रिटर्न है तो बॉन्ड्स भी में भी एक गारंटेड रिटर्न है। अब डिपेंड करता है कि बॉन्ड्स का सिलेक्शन आप कर सकते हैं। हम लोग जो जो बॉन्ड बाज़ार है, आपको समय समय पे ये चीज़ों की जानकारी देता रहता है कि कौन से बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करना अच्छा है, किसमें कितना परसेंट का यील्ड मिल रहा है, कौन सा आपके लिए बेहतरीन है। तो वो रिटर्न जो है वो लगभग आपका टेन टेन पॉइंट फाइव ज़ीरो तक भी मिलता है। अभी जैसे आप, अभी इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस का आईपीओ अभी आया हुआ है, जिसमें कि वो लोग अगर आप 120 महीने के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं तो 10.75 परसेंट तक का रिटर्न दे रहे हैं। तो अब आपको कैसे लाभ मिल सकता है इससे? तो अगर सबसे पहले आप बॉन्ड बाज़ार में खुद जुड़ें, उसके लिए आपको जुड़ने का किसी तरह का कोई शुल्क नहीं लगेगा। आप मुझे मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। मेरा नंबर आप, जो भी लोग मुझसे पहले से परिचित हैं उनको नंबर मेरा पता होगा, लेकिन जो नए व्यक्ति मुझसे जुड़ना चाहते हैं वो मेरा नंबर नोट कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर है nine eight zero one double zero five two one two. इस पे आप मैसेज करें, जैसे ही मैसेज करेंगे आपको एक एक मैसेज आएगा, ऑटोमेटिक मैसेज आएगा, उसमें वो लिंक जो दिया हुआ है उस लिंक को आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते के साथ ही आपसे आपका आधार नंबर डाल के आपको रजिस्ट्रेशन करने का बोला जाएगा। तो आप आप उसमें अपना आधार नंबर डाल के आप रजिस्ट्रेशन करेंगे और रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो भी आपको अपना आधार वेरीफाई करना है, पैन कार्ड वेरीफाई करना है, आपको अपनी सेल्फी लेनी है, पूरी आपको अपना बैंक अकाउंट वेरीफाई करना होगा, तो सारा आप ड्यू डिलिजेंस पूरा कर लीजिए पहला। उसके बाद दो दिन लगता है एक्सचेंज से ये कोड एक्टिवेटेड होने में। जब आपका कोड एक्टिवेटेड हो जाता है तो उसके बाद आप इसमें ट्रेड करना चालू कर सकते हैं, आप बॉन्ड्स खरीद सकते हैं। तो ये तो हो गया आपका सेल्फ इन्वेस्टमेंट, आप अपना इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। अच्छा, एक चीज मैं अभी और बताना चाहूंगा, बॉन्ड में केवल बॉन्ड ये जो कॉर्पोरेट बॉन्ड्स हो गए, गवर्नमेंट बॉन्ड्स खरीद सकते हैं, कॉर्पोरेट बॉन्ड खरीद सकते हैं। उसके अलावा गोल्ड जो है, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड SGB उसको हम लोग बोलते हैं, वो भी एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट है। जैसा आपने देखा कि गोल्ड का अप्रिसिएशन बहुत तेजी से हो रहा है और गोल्ड के गोल्ड में बहुत सारे लोगों का एक इंटरेस्ट भी हाई रहता है, तो गोल्ड बॉन्ड्स भी बहुत अच्छे हैं। आप अच्छा, आप जैसे आज बाजार में जाएं गोल्ड खरीदने के लिए, तो आप कैसे आप गोल्ड बॉन्ड जो है वो रिप्लेसमेंट टू फिजिकल गोल्ड है। जैसे आप सपोज आज के डेट में बाजार में जाते हैं गोल्ड खरीदने के लिए, तो सबसे पहले आपको तीन परसेंट का जीएसटी पे करना पड़ेगा जब भी आप गोल्ड खरीद रहे हैं। उसके ऊपर आप, ठीक है, आप अगर बहुत अच्छे शोरूम में जा रहे हैं तो आप एश्योर्ड हो सकते हैं कि उसकी प्योरिटी क्या है, 24 कैरेट, 22 कैरेट या 16 कैरेट, आप ये एश्योर्ड हो सकते हैं कि आपने क्या किया। लेकिन ये हर जगह ये पॉसिबल नहीं हो पाता है। ग्रामीण इलाकों में अक्सर गोल्ड जो खरीद रहे हैं, आप सोना खरीद रहे हैं, उसकी क्वालिटी के प्रति आप इंश्योर नहीं हो सकते हैं कि जो वो लोग कमिटमेंट दे रहे हैं वो वास्तव में है कि नहीं है। तो ग्रामीण इलाकों में ये बहुत बड़ा चैलेंज है कि आप जब गोल्ड में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो सबसे पहला तो आपका जो आप गोल्ड की प्योरिटी का श्योरिटी नहीं है। दूसरा, आप, आपको अगर आपने किया तो तीन परसेंट का जीएसटी, चूँकि उनको तीन परसेंट का जीएसटी का पता ही नहीं है ग्रामीण इलाकों में, तो और अच्छे शोरूम में जाएँगे तो आपको तीन परसेंट का जीएसटी देना पड़ेगा। अच्छा, कल के डेट में अगर आपको अपनी कुछ नीड्स में अगर आपको गोल्ड सेल करना है तो फिर उस कंडीशन में वो आपको उसका making charges ten to fifteen percent वो काट लेंगे। तो आपका इन्वेस्टमेंट अगर सपोज दस दस से पंद्रह परसेंट बढ़ा भी तो अल्टीमेटली आपको उसका प्रॉफिट आपको अर्न नहीं कर पाएँगे। लेकिन जो व्यक्ति सपोज मैरिज पर्पस या अपने आ, किसी आ, उस पर्पस के लिए, पहनने के पर्पस के लिए, शादी के पर्पस के लिए खरीद रहे हैं, तो उस कंडीशन में तो आपको ऑर्नामेंट्स खरीदना है, फिजिकल गोल्ड खरीदना आपकी मजबूरी है। लेकिन अगर आप सपोज एक इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप इन्वेस्टमेंट ये कर रहे हैं तो उस कंडीशन में वैसे लोगों को हम लोग प्रेरित कर सकते हैं गोल्ड बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करने के लिए। गोल्ड बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करने में आपको सबसे पहला लाभ है कि आपको जीएसटी तीन परसेंट नहीं देना है। तो अगर आपने एक लाख रुपए का गोल्ड खरीदा तो उसमें तीन हजार रुपए का आपको इमीडिएटली लाभ मिल रहा है कि आपको जीएसटी नहीं देना पड़ रहा है। दूसरा, गवर्नमेंट आपको 2.5 परसेंट का एश्योर्ड इंटरेस्ट देती है पर ईयर। अच्छा, आ, हर महीने RBI gold bond, sovereign gold bond को ये करता है, उसको लॉन्च करता है और जो भी व्यक्ति उसमें इन्वेस्ट करना चाहता है वो इन्वेस्ट कर सकता है। तो सबसे पहला बेनिफिट उसको हुआ कि उसका तीन परसेंट का आपको जीएसटी नहीं देना पड़ा। दूसरा बेनिफिट हुआ कि 2.5 परसेंट का उनको एश्योर्ड गारंटेड रिटर्न गवर्नमेंट आपको इंश्योर कर रही है। तीसरा, आपको इसमें long term capital gain tax भी नहीं लगता है। आज के डेट में आप अगर मान लीजिए गोल्ड ये कोई भी एफडी करते हैं और एफडी जब मैच्योर्ड हो जाता है तो उसमें मैच्योरिटी पे उसमें इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। लेकिन आप जब गोल्ड बॉन्ड आप ये करते हैं तो उसमें long term capital gain tax भी नहीं करना पड़ता है। तो आप, अच्छा, आपके पास रियल टाइम व्यू मिलता रहता है। आपने सपोज आज की डेट में 7300 का रेट चल रहा है, 7300 पर ग्राम का रेट चल रहा है। अच्छा, आपने 7300 में लिया, मान लीजिए सपोज वो रेट बढ़ करके 75 हो गया या 80, 80 हो गया, जैसे लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि दिवाली तक आपको एट थाउजेंड पर ग्राम का रेट जा सकता है। तो उस कंडीशन में कस्टमर उसको ऑनलाइन मतलब कभी भी जब भी चाहे तब बेच सकता है। अच्छा, आप जब एफडी करते हैं तो एफडी में आपका एक लॉक इन पीरियड होता है और उस लॉक इन पीरियड में से पहले आप अपने पैसे की अगर आपको जरूरत भी पड़ती है तो आप उसको इनकैश नहीं कर पाते हैं, और अगर करते हैं तो उसमें आपको एक सर्टन फाइनेंशियल पेनल्टी देनी पड़ती है। लेकिन यहाँ पे अगर आप गोल्ड कोई भी बॉन्ड्स ले रहे हैं या गोल्ड बॉन्ड ले रहे हैं तो आप एट ईज हैं, आप जब भी चाहें उसको इनकैश कर सकते हैं अपने फाइनेंशियल नीड्स के हिसाब से।
और उस पर आप वो दो दिन के टी प्लस टू साइकिल में आपके पास पैसे आ जाते हैं आपके अकाउंट में। तो ये एक आपके पास फाइनेंशियल फ्लेक्सिबिलिटी है कि जब भी चाहें आप उसको बेचें तो आपको पैसे मिल जाते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है। तो आप अपने कस्टमर्स को गवर्नमेंट बॉन्ड खरीदवा सकते हैं, कॉर्पोरेट बॉन्ड खरीदवा सकते हैं या आप गोल्ड बॉन्ड खरीद सकते हैं। अब इसमें तो सबसे पहले आपको जब आप आप एज ए इन्वेस्टर भी जुड़ सकते हैं हमारे साथ या एज ए आप ये आप एज अ रिसेलर्स भी जोड़ सकते हैं जो आप खुद भी अपना काम करें और अपने इलाके में चूँकि आप लोग पहले से एक फाइनेंशियल प्रोडक्ट फाइनेंशियल ये कर रहे हैं एपीएस आपका रिटेल आउटलेट है जहाँ पे आप लोगों को सेवा प्रदान कर रहे हैं, लोग आपके यहाँ पे आके पैसे विड्रॉ करते हैं। तो इस कंडीशन में आप बॉन्ड बाजार के साथ जुड़ के लोगों को जिनको जो मान लीजिए अब सपोज उनकी बच्ची की शादी होने वाली है, एक साल के बाद शादी है, तो वो अभी के लेवल पे ही मान लीजिए एक एक ग्राम दो दो ग्राम करके एक्यूमुलेट करते रहेंगे और एक साल के बाद में मान लीजिए सपोज 24 ग्राम या 30 ग्राम या 100 ग्राम गोल्ड इकट्ठा करके फिर जब भी उनको जब खरीदना है तो उस वक्त बेच करके मार्केट में जाके फिजिकल गोल्ड खरीद सकते हैं वो लोग। तो इससे क्या होगा कि मार्केट प्राइस अगर बढ़ भी रहा है तो ऐसा नहीं होगा कि कल के डेट में उनको हायर रेट पे, क्योंकि लोगों के पास अपना एक अपना बजट होता है, उस बजट के हिसाब से उनको काम करना है। और अभी से अगर उन्होंने वो एक्यूमुलेट वो अपने जो उनकी सेविंग्स है वो हर मंथ की सेविंग्स के हिसाब से उसको एक्यूमुलेट करते जा सकते हैं। और जब उनको जब जब उनकी किसी भी तरह से उनके बच्चियों की शादी होगी तो उस वक्त उसको अपना अपना यहाँ पे सेल करके और वो फिजिकल गोल्ड वहाँ पे खरीद सकते हैं। तो ये बेनिफिट आपको हो सकता है। और बॉन्ड बाजार सबसे बड़ी बात है, मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ कि अर्ली बर्ड एडवांटेज लेने के लिए, चूंकि इसके बारे में ये बेसिकली बिल्कुल नई चीज़ है और लगभग मान के चले आप अपने इलाके में अगर किसी से पूछेंगे तो मैं नहीं मैं, मैं समझता हूँ कि सौ आदमी में से एक आदमी आप एक आदमी भी ऐसा ना एक आदमी मिले जो बॉन्ड्स के बारे में कुछ जानता हो। तो बहुत ही नया नेसेंट स्टेज में है और अच्छी अपॉर्चुनिटी है और जब भी किसी नई चीज़ों के साथ जुड़ा जाता है तब उसमें आप पैसे कमा सकते हैं। और जैसा इकरामुल, आप तो बहुत बहुत दिन दिनों से मेरे साथ जुड़े हुए हैं, रोशन आप भी मेरे को जानते होंगे, ये सारे पुराने लोग हैं। इकरामुल आप मेरे साथ तो बहुत दिन से चार साल पाँच साल से जुड़े हुए हैं और आपने एज अ डिस्ट्रीब्यूटर भी काम किया, एज अ रिटेलर भी काम किया, आपने काफ़ी लोगों को जोड़ा भी है अपने साथ। तो अब अब आपके लिए ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है और सिमिलर अपॉर्चुनिटी है। आप सिमिलर प्रोफाइल पे पहले जैसे काम कर रहे थे उसी तरह का ये एक ये है। तो आप जो भी वो व्यक्ति जो मुझसे जुड़ना चाह रहे हैं, बॉन्ड बाजार से जुड़ना चाह रहे हैं, तो सबसे पहले आपको खुद एक बीस हजार का इन्वेस्टमेंट, नमस्कार इकरामुल, नमस्कार। तो आप सबसे पहले इकरामुल, अभी आप मेरे को मैसेज जैसे ही करेंगे तो आपको वो लिंक आएगा बॉन्ड बाज़ार का, उसको आप लिंक को क्लिक करेंगे, अपना आधार का जो मोबाइल नंबर है, जो आधार में आपने मोबाइल नंबर दिया है वो डालेंगे और डालने के बाद उसके बाद जैसे जैसे जो प्रोसेस आपको दिया जाएगा उस प्रोसेस में आपको फॉलो करते जाना है। अच्छा, मैं एक चीज को और बता देना चाहूँगा। अच्छा, कई लोग ऐसे हैं ये सोचेंगे कि सर हमने पैसे दिए, तो यहाँ पे आप किसी कंपनी को पैसे नहीं दे रहे हैं, ना तो किसी इंडिविजुअल को कोई पैसे दे रहे हैं। कोई भी कमर्शियल लेन देन किसी भी व्यक्तिगत रूप से किसी एक इंडिविजुअल के साथ नहीं होगा आपका। जो पैसे आपके जाते हैं वो आपको क्लियरिंग, एनएसई क्लियरिंग हाउस में जाते हैं, तो मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है। तो जो भी उनको एनएसई क्लियरिंग हाउस को पेमेंट होता है, किसी इंडिविजुअल कंपनी को कोई पेमेंट नहीं किया जाता है। तो आपका फंड्स जो है वो एक्सट्रीमली सेफ है। जब आप जो बॉन्ड्स खरीदते हैं उसका वो आपके डीमैट फॉर्म में, सीडीएसएल में आपका जब बॉन्ड खरीदने के बाद या गोल्ड बॉन्ड खरीदने के बाद आपके वो डीमैट फॉर्म में, डिमेटेरियलाइज फॉर्म में हो जाता है। तो आपका फंड्स एक्सट्रीमली सेफ है। अब कई लोग बोलेंगे सर बहुत सारी कंपनी आती है, वो दस दस पंद्रह पंद्रह परसेंट का कमिटमेंट देते हैं, वो लोग गायब हो जाते हैं, रोज वैली है ना, बहुत शारदा स्कैम, बहुत तरह के इस तरह के स्कैम हुए हैं। लेकिन यहाँ पे जो आप जो भी ट्रेड कर रहे हैं, आप वो इंडिविजुअल कंपनी को आप उसको जो पैसे बॉन्ड बाजार के थ्रू नहीं दे रहे हैं या बॉन्ड बाजार के अकाउंट में पैसे नहीं डालते हैं। आप जो पैसे डालेंगे वो एनएससी क्लियरिंग के थ्रू आपको या तो गवर्नमेंट बॉन्ड्स में, और गवर्नमेंट बॉन्ड जो जैसा मैं बता रहा हूं बार बार आपको कि अगर गवर्नमेंट बॉन्ड में आपको 10 परसेंट का ब्याज मिल रहा है, 9 परसेंट का ब्याज मिल रहा है, तो ये बहुत बड़ी बात है। नाइन परसेंट का जहां की बैंक इंटरेस्ट आज के डेट में जो भी हमारे जो रिटायरमेंट ले चुके हैं उनके लिए मान लीजिए एक परसेंट दो परसेंट का रिटर्न सपोज किसी ने दस लाख रुपए डाला हुआ है तो दस लाख रुपए में दो परसेंट का अगर उनको का रिटर्न अगर ये का अंतर पड़ रहा है गवर्नमेंट से इसके बीच में, और सेफ्टी प्रोफाइल सेम है क्योंकि आप गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आप गवर्नमेंट बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं, आप एनएचआई में इन्वेस्ट कर रहे हैं, एनएचआई के बॉन्ड है, एनटीपीसी का बॉन्ड है, पीएफसी का बॉन्ड है, जो गवर्नमेंट पीएसयू कंपनीज हैं, तो उसमें जैसे आप ये कर रहे हैं तो उसमें आपका पैसा जो जितना उतना ही सेफ है जितना कि आप बैंक में एफडी कर रहे हैं उतना ही सेफ है। लेकिन आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी है कि आप जब भी चाहें उसको इनकैश कर सकते हैं। आप मल्टीपल मोड ऑफ आपका इंटरेस्ट आप ले सकते हैं, आप चाहें तो मंथली इंटरेस्ट ले सकते हैं, आप चाहे तो बाई एनुअली इंटरेस्ट ले सकते हैं, आप चाहे तो एनुअली इंटरेस्ट ले सकते हैं। आपके पास सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आप चाहे तो मैच्योरिटी पे ये कर सकते हैं। तो और अगर आपको फंड्स की नीड है तो जब भी चाहे तो उसको बेच सकते हैं। तो जो भी व्यक्ति आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, सबसे पहले तो एज ए इन्वेस्टर जुड़ना चाहते हैं, उस परिस्थिति में मैं आप मेरे को मैसेज डालें। मेरा मोबाइल नंबर है nine eight zero one double zero five two one two. इस पे आप जैसे ही मैसेज डालेंगे आपको एक लिंक आएगा, उस लिंक को आप क्लिक करके आपको अपना आधार मोबाइल नंबर डालना है और अपने पूरे केवाईसी नॉर्म्स को पूरा करना है। आपको अपना आधार वेरीफाई करना है, पैन वेरीफाई करना है, और आपको अपना सेल्फी बैंक वेरीफाई करना है। सारी चीज़ों को करने के बाद आपका प्लेटफॉर्म एक्टिव हो जाएगा। जैसे ही प्लेटफॉर्म आपका एक्टिव होगा, आपको कंपनी की तरफ़ से फ़ोन जाएगा किस तरह से क्या प्रोसेस करना है, या मैं भी आपको कॉल करूँगा, बताऊँगा किस तरह के प्रोडक्ट्स में, किस तरह के गवर्नमेंट बॉन्ड्स में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, जहाँ पे आपको एक अच्छा रिटर्न मिलता है। और सेफ़ है। सबसे बड़ी बात है रिटर्न क्या मिल रहा है, वो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट है कि वो सेफ़ है, सिक्योर्ड है। आज के डेट में मैं बार बार इस चीज़ को कर रहा हूँ। आप म्यूचुअल फंड में भी अगर आप देखेंगे, सीजीआर अगर तीन साल का देखेंगे तो तीन साल में आप म्यूचुअल फंड में उतना पैसा नहीं ग्रो करेंगे जितना कि किसी बॉन्ड में आप अच्छे पैसे को ग्रो कर लेंगे अपना। क्योंकि अल्टीमेटली म्यूचुअल फंड क्या है, वो मार्केट लिंक्ड है। अगर मार्केट गिरेगा और उसमें बहुत अच्छा खासा जो अमाउंट है वो कमीशन में चले जाता है, तो आपका फंड जैसे आपने एक लाख डाला तो अस्सी हज़ार रुपया होता है, फिर अस्सी हज़ार से ग्रो करना चालू करता है, तो ट्वेंटी थाउज़ेंड का तो लॉस वहीं पर हो गया आपका। तो अगर फंड ग्रोथ भी लेगा तो पहले उसको बीस हज़ार कवर करना पड़ेगा। तो इस तरह के केस में जब मार्केट बिल्कुल पीक पे है तो उस कंडीशन में बॉन्ड एक बहुत सेफ़ इन्वेस्टमेंट है, सिक्योर्ड इन्वेस्टमेंट है और बैंक के एफडी से एक अच्छा रिटर्न मिल सकता है आपको। तो आप मेरे को अपना मेरे मोबाइल नंबर पे मैसेज कर सकते हैं nine eight zero one double zero five two one two, और जैसे ही आप मैसेज करेंगे आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक पे आप क्लिक कर सकते हैं। आप अगर कुछ जानना चाहते हैं तो मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं जो भी आपकी क्वेरी है। और मैं आपको ऑन डेली बेसिस इस तरह से फेसबुक लाइव अभी करने जा रहा हूँ, जिसमें मैं आपको समय समय पे जो बॉन्ड्स आएँगे, जो आईपीओज आएँगे उसके बारे में मैं आपको अवेयर करूँगा। और फिर आप आ, मैं अब पैन इंडिया लेवल पे जगह जगह पे विजिट्स करेंगे, हम लोग एक कॉन्फ्रेंसेस करेंगे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, जहाँ पे जो भी चुनिंदे लोग हैं जो हमारे साथ जुड़ेंगे उनके साथ हम लोग कॉन्फ्रेंस करेंगे। और फर्दर हमारी टीम्स भी लोग आएँगी जहाँ पे जो भी आप जिस तरह के क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं और जानकारी लेना चाहते हैं, बिकॉज़ ये कंप्लीटली टेक्निकल प्रोडक्ट है। और जब टेक्निकल प्रोडक्ट के बारे में आपको विस्तृत रूप से जानकारी होगी तभी आप अच्छा कर सकते हैं। तो हम लोग हमेशा आपको अपडेट भी करते रहेंगे कि कहाँ पे हमारी मीटिंग्स प्रोग्राम्ड है और उस हिसाब से, लेकिन जो पहले हमारे साथ रजिस्टर्ड हो जाएँगे क्योंकि ये वो इनविटेशन लेवल बेसिस पे होगा, तो हम उनको फिर वो हमारे साथ मिलके कॉन्फ्रेंसेस में भाग ले सकते हैं और एक अच्छा बिजनेस अपॉर्चुनिटी भी है। तो सबसे पहले, लेकिन जब मैंने बताया कि सबसे पहले आप जब जुड़ेंगे तो आपको मिनिमम बीस हजार का कोई भी एक इन्वेस्टमेंट करना है, चाहे आप गोल्ड बॉन्ड में इन्वेस्ट कर दें, चाहे किसी गवर्नमेंट बॉन्ड में इन्वेस्ट कर दें, और उसके बाद फर्दर आप अगर आप हमारे ऑथराइज्ड पार्टनर बनना चाहते हैं तो आप हमारे ऑथराइज्ड पार्टनर बन के काम कर सकते हैं और आगे फिर लोगों के साथ लोगों को इस चीज के लिए रिकमेंड भी कर सकते हैं। धन्यवाद मित्रों, मैं फिर से अपना नंबर रिपीट करना चाहूंगा, nine eight zero one double zero five two one two. इस नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं अगर आप बॉन्ड बाजार से संबंधित कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं। धन्यवाद।